Hey guys, hi. NEET examination में जो स्कैम हुआ था उसके बाद बहुत सारे बच्चे, मेरे ख्याल से भाई आप भी सोच रहे होंगे कि यार टेंथ में क्या ऐसा स्कैम हो सकता है। तो cbse ने इसका जवाब दे दिया है कि बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है और इसके लिए हमने स्ट्रिक्ट कदम उठा लिए हैं। तो इस साल से तीन से चार बेसिक से एडवांस लेवल तक के चेंजेस cbse आपके एग्जामिनेशन सेंटर में लाने वाला है to avoid all these sort of scams and paper leaks. अब क्या होने वाला है मैं आपको बस बता देता हूं और इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक छोटा सरप्राइज भी देना चाहूंगा, तो make sure that you are watching till the end for this video. And नमस्ते बच्चों, welcome to this session. मुझे पता है कि बहुत दिन हो गए मेरे सेशन को आए हुए, but, uh, back with the bang. Uh, how is everybody doing? सब बढ़िया है, बल्ले बल्ले है ना, तो जोर से बल्ले बल्ले जरूर बोलना, कमेंट्स अपना प्यार जरूर छोड़कर जाना। एंड में आपको एक सरप्राइज दूंगा, उसको देखकर जरूर जाना। और आपको बस ये वीडियो अच्छी लगती है, हमारा चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आगे बढ़ते हैं, मुद्दे पर आते हैं, ठीक है बेटा। तो सीधा अगर हम नीचे चलेंगे भाई आगे, तो सबसे देखिए, सबसे पहले देखिए सिंपल सी बात cbse ने कह दी है, जो मेरे ख्याल से अब everybody is looking forward to, और बहुत सारे वीडियोस इसके ऊपर ऑलरेडी बन भी चुके हैं। और आप देख पाओगे cbse mandate CCTV installation for board examinations, 44 lakh students expected. तो इस साल सबसे पहले cbse में 44 lakh students are expected to write the examination. Don't worry, ये सिर्फ cbse 10th के नंबर्स नहीं है, cbse 12th को मिलाकर है। तो 44 lakh students are expected to write down और सीसीटीवी मैंडेटरी कर दी गई है। अब ये सिर्फ सीसीटीवी की बात पे एंड नहीं होती है, there are more things which are coming ahead. तो आप यहां पर रुक जाइए, मेजर से ती-, जो तीन चार चीजें बताने वाला हूं मैं, इसको ध्यान से देखना, ठीक है। तो वो चार मेजर पॉइंटर्स ये रहे आपके सामने, तीन मेजर पॉइंटर्स है, ठीक है, ध्यान से देखो। सबसे पहले जैसे हमने बताया सीसीटीवी इंस्टॉलेशन एंड ऑपरेशन, तो schools must install cameras to cover all examination areas, recording high resolution footage continuously throughout the exam period. भाई जिस वक्त आप एग्जामिनेशन लिख रहे हो उस पूरे एग्जामिनेशन पीरियड में सीसीटीवी लगी होनी चाहिए आपके सारे क्लासरूम्स में, उन सारे स्कूल्स में जो एग्जामिनेशन सेंटर है। और cbse ने यह भी क्लियरली बोला है कि अगर आपका स्कूल ये टेक तक पहुंचा नहीं है तो उसको एग्जामिनेशन सेंटर बनाया भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो अगर अपने मतलब अगर उस स्कूल में होना है, उस स्कूल में बोर्ड एग्जामिनेशन होनी है, तो फिर उस स्कूल को अपना टेक अपग्रेड करना पड़ेगा, सीसीटीवी कैमरा लगाना पड़ेगा, मैंडेटरी कर दिया है cbse वालों ने। दूसरी चीज प्राइवेसी कंप्लायंस। अब ये क्या है देखो ध्यान से, students and staff must be informed about the CCTV installation with safeguards in place to protect the confidential, con-, uh, confidentiality of the recordings. Footage will only be accessible to authorized personnel and will be restrained for 2 months after results are declared. Of course ये बात है कि भाई हो सकता है कि आपका वो फुटेजेस ही लीक हो जाए, है ना, कहीं पे यूट्यूब में डाल दिया जाए रैंडमली, ऐसे बहुत सारे हमारे यूट्यूबर्स हैं, है ना, जो डाल देते हैं ऐसे कि भाई देखो CCTV कैमरा का रिकॉर्डिंग है, जैसे class 10 का एग्जामिनेशन चल रहा है, वैसे ही सारी चीजें नहीं हो जाएंगी। ये cbse ने बहुत क्लियरली बोला हुआ है कि ये आपका प्राइवेसी मेंटेन रहेगा, जो भी एग्जामिनेशन सेंटर में हो रहा है उसको सिर्फ 2-3 महीने तक जब तक रिजल्ट नहीं निकलता है तब तक ही रखा जाएगा और सारी चेकिंग की जाएगी, और कुछ नहीं दिखता है तो फिर क्लियरली उन सारे वीडियोस को डिलीट कर दिया जाएगा और किसी को भी ये वीडियोस भी नहीं पहुंचने वाले हैं। तो you can be completely safe about your privacy. अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 3 की, जो है मॉनिटरिंग प्रोटोकॉल। ये मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगी, ये एडवांस वर्जन था, ये बेसिक वर्जन है, जिस तरीके से आपका पेपर लीक या तो चीटिंग बंद हो सकता है। सबसे पहले one responsible individual will be assigned for every 10 examination rooms और 240 students to ensure fairness during examination. यानी कि मान लो कि आपके स्कूल में 20 क्लासेस हैं जिसके अंदर बोर्ड एग्जामिनेशंस होने वाले हैं, उनमें से 10 क्लासरूम्स को एक इंडिविजुअल इन्विजिलेटर असाइन कर दिए जाएंगे, जो कॉरिडोर में घूम घूम के घूम घूम के क्लासरूम्स में आते जाते आते जाते देखते जाएंगे कि भाई कुछ हो तो नहीं रहा। तो अगर आपके 40 क्लासरूम्स है जहां पे बोर्ड एग्जामिनेशंस हो रहे हैं तो 4 इन्विजिलेटर्स लगा दिए जाएंगे, 400 है तो 40 लगा दिए जाएंगे। ये एक एडिशनल प्रोटोकॉल मैंडेट रखी है cbse ने to curb down the paper leaks, to curb down cheating in board examinations. भाई इससे एक बात तो पूरी हो गई है कि अब बोर्ड एग्जामिनेशंस में चीटिंग करना और ज्यादा डिफिकल्ट हो गया है। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे बच्चे चीटिंग करते हैं, बट हाँ भाई जब 44 lakh students are going to write down the examination, कुछ बच्चे शायद कोशिश तो जरूर करेंगे। May God be with those students, may God be with you guys as well. <laughs> But what I am trying to say is कि हमारा दिमाग होना चाहिए कि भाई चीटिंग वीटिंग साइड में रखो, हमको ये सबसे फर्क नहीं पड़ता, हम अपने आप बल पे पास हो जाएंगे, बस ये कॉन्फिडेंस हमारे अंदर हो जाना चाहिए, है ना। क्या आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस है? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सर मेरे अंदर इतना दम है कि मैं अपने दम पे 95% प्लस ला सकता हूं या ला सकती हूं, ये दम है आपके में, तो एग्जैक्टली यही सेम, सेम लाइन कमेंट्स में लिखिए और मैं और ये पूरा चैनल आपके साथ रहेगा बच्चों, जैसा हमेशा रहा है। मिड टर्म्स की पूरी तैयारी हमने करवाई थी, अब मिड टर्म्स लेके फाइनल एग्जामिनेशन की तैयारी भी हमारे ऊपर। आप टेंशन मत लो क्योंकि वो हमारा काम है, ठीक है। आप पढ़ाई करते रहो, पढ़ाना हमारा काम है। आप स्ट्रेस को साइड में रखो, साइड करवाना हमारा काम है। आप मोटिवेट रहो, करते रहो, मोटिवेट करते रहना हमारा काम है, ठीक है। बस keep that in your mind, make sure you subscribe button अभी के अभी, और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको सारे नोट्स वगैरह मिलते जाएंगे, तो उसमें ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Under this Abhishek signing off. और हमारे इस चैनल पे हर दिन अब पढ़ाई शुरू होने वाली है, आप देखते जाओगे, स्केड्यूल टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। Peace people.